So hello this is Prem. कैसे हो यार आप सब? पहले तो ये बता दो कि पढ़ाई लिखाई कर रहे हो कि नहीं, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। बोर्ड एग्जाम मात्र दो महीने रह गए हैं, पढ़ाई नहीं कर रहे हो तो पढ़ना स्टार्ट कर दो, और नहीं कर रहे हो ना तो इसी वीडियो से मैं तो कह रहा हूं पढ़ना स्टार्ट कर दो, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, आपका सबसे फेवरेट सब्जेक्ट साइंस। जी हाँ, साइंस का sample question paper CBSE board ने रिलीज किया था हमारे नए नए साल यानी 2023 और 24 के लिए। इस साल कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं साइंस में, कितने सेक्शंस हैं और क्या कुछ हमारा क्वेश्चन पेपर कंटेन करेगा, वो ज्ञान यहाँ जनरल इंस्ट्रक्शन में आप पढ़ लेना, आपके लिए जरूरी है, क्योंकि आपको तो पूरा क्वेश्चन पेपर करना है ना। मैं केवल Section-A बता रहा हूं इस वीडियो में। एक्चुअली हम Section-A के सॉल्यूशंस देख रहे होंगे और आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो क्वेश्चंस दिए गए ना, ये बिल्कुल नए वैरायटी के क्वेश्चंस हैं। इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करोगे, प्लस आपको इन्हीं क्वेश्चंस को यहां पर देखने को नहीं मिलेगा मेरे दोस्त। आपको चार ऑप्शंस भी दिख रहे हैं ना, ये चार ऑप्शंस में अलग-अलग चार क्वेश्चंस कंटेन करते हैं। तो आज की इस 20 क्वेश्चन में आप टोटल 80 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हो बिना रुके लगातार। तो क्या आप तैयार हैं? चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 1 आप देख रहे हो, एक फिगर है, आपको दिख पा रहा है, और इस फिगर में सोडियम सल्फेट है एक टेस्ट ट्यूब में, देख रहे हो ध्यान से, भाई साहब ने सोडियम सल्फेट लिया हुआ है और दूसरे भाई साहब ने पकड़ा हुआ है बेरियम क्लोराइड। ये दो हमारे पास रिएक्टेंट हैं। क्वेश्चन अब देखते हैं, कह रहा है कि identify the product which represents the solid state in the above reaction. अब देखो ऊपर रिएक्शन हो रहा है एक, सबसे पहले रिएक्शन कौन सा हो रहा है ये देख लेते हैं। तो देखो हमारे पास दो रिएक्टेंट हैं, पहला है सोडियम सल्फेट और दूसरा है बेरियम क्लोराइड। इन दोनों के बीच में रिएक्शन हो रहा है। कौन सा रिएक्शन होगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा, यानी जो सोडियम है ना इसकी जगह ले लेगा बेरियम और इस बेरियम की जगह ले लेगा हमारा सोडियम। तो जो नया प्रोडक्ट हमारे सामने मिलकर आएगा वो क्या हो जाएगा, sodium chloride, sodium, sodium chloride बन जाएगा हमारे सामने। एक प्रोडक्ट तो यही रहेगा और दूसरा प्रोडक्ट हमारे सामने बनेगा बेरियम का सल्फेट, बेरियम सल्फेट। ठीक है, ये दो प्रोडक्ट हमारे पास बन जाएंगे इस वाले केमिकल रिएक्शन से। ठीक है, बेरियम सल्फेट। अब डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, एक दूसरे मेटल ने एक दूसरे की जगह ले ली है। हमें बताना है कि एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि सॉलिड स्टेट में हो। तो देखो हमें दो प्रोडक्ट मिला है, एक है सोडियम क्लोराइड और दूसरा है बेरियम सल्फेट। और अगर आपको इन दोनों रिएक्शंस को आपने पहले पूरे क्लास टेंथ में कहीं भी पढ़ा होगा, आपको एक चीज बहुत क्लियर होगी कि जो सोडियम क्लोराइड है ये एक्वस सॉल्यूशन में पाया जाता है इस रिएक्शन में, यानी सॉल्यूशन के फॉर्म में पाया जाता है। लेकिन जो बेरियम सल्फेट है ये पीपीटी के फॉर्म में पाया जाता है, व्हाइट कलर का प्रिसिपिटेट फॉर्म होता है, व्हाइट पीपीटी जो कि किसी चीज में सॉल्यूबल नहीं होता, किसी चीज में भी घुल नहीं सकता है, ठीक है। तो जब कोई चीज किसी चीज में सॉल्यूबल नहीं है, घुल नहीं पाएगी, तो ऑब्वियसली वो क्या है, सॉलिड है ना। सॉलिड ही तो एक ऐसी चीज होती है जो किसी चीज में घुल नहीं पाता है। तो मेरे भाई बेरियम सल्फेट, क्या वो हमारा आंसर हो सकता है? क्या बेरियम सल्फेट एक ऐसा सॉलिड है जो यहां पर एक ऐसा सॉलिड है जो इस पूरे रिएक्शन में चार केमिकल्स दिए गए हैं? तो भाई ये वाला और ये वाला तो पहले ही काट दो, क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या है हमारे, आप देख सकते हो ये दोनों हमारे रिएक्टेंट्स हैं और इसमें आंसर पूछ रहा है कि ऐसा प्रोडक्ट बताओ जो सॉलिड स्टेट में हो। तो प्रोडक्ट तो केवल दो ही है हमारे पास, एक है बेरियम सल्फेट, एक है सोडियम क्लोराइड, और इसमें भी सोडियम क्लोराइड एक्वस सॉल्यूशन है। तो बचा क्या, बेरियम सल्फेट, जो कि एक सॉलिड स्टेट में पाया जाता है, व्हाइट प्रेसिपिटेट के फॉर्म में पाया जाता है, इसलिए ये सॉल्यूबल नहीं होता वाटर में, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो पहले वाले क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर टू यानी बेरियम सल्फेट होगा, जो कि सॉलिड के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन बहुत आसान भी था और तुम लोग यार खा जाओगे ऐसे क्वेश्चंस को, बहुत ही आसान है। क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, कह रहा है कि the colour of the solution observed after 30 minutes of placing zinc metal to copper sulphate solution. पहले इस क्वेश्चन को समझा देता हूं। कह रहा है कि एक जिंक मेटल लेंगे हम और इस जिंक मेटल को पहले से ही रखे copper sulphate solution, copper sulphate, ध्यान से देखना क्या लिखा है, ठीक है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। कह रहा है कि भाई हमारे पास ऑलरेडी कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन रखा गया है और अगर हम जिंक मेटल को इसमें डाल दें लगभग 30 मिनट तक, ठीक है, तो जो नया हमारे पास प्रोडक्ट मौजूद होगा, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं जो जिंक है ये हाई रिएक्टिव है। क्या है ये? ये हाई रिएक्टिव है। आपको बगल में रिएक्टिविटी सीरीज दिख रही होगी। अब देखो, देखो जो हमारा जिंक है क्या वो कॉपर से ऊपर है कि नहीं है? देखो जिंक हमारा कॉपर से ऊपर है, बिल्कुल है, इसलिए कॉपर कम रिएक्टिव है, जिंक ज्यादा रिएक्टिव है। तो क्या होगा, सबसे पहले इस कॉपर को हटा के जिंक ना कॉपर की जगह ले लेगा, तो एक नया सोल्यूशन बनेगा, that is zinc sulphate, zinc sulphate solution, ठीक है। ये नया सोल्यूशन हमारे सामने फाइनल एज अ प्रोडक्ट मिल जाएगा। और पूछ रहा है इसी प्रोडक्ट का कलर बताओ कि इस प्रोडक्ट का क्या कलर है। तो इसका कलर पता करने के लिए आपको मैं बता दूं, सबसे पहले जो जिंक है हमारा, ये जो जिंक, जिंक का जब तुम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे ना, तो दैट इज जिंक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास क्या है, टू एट और टू, सॉरी टू है हमारा, एट है, फिर एट के बाद आ जाता है हमारा एटीन, ठीक है। अच्छा, और फिर आ जाता है हमारा टू। तो ये है जिंक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू, एट, एटीन और टू, यानी इसके पहले सेल में भी पूरे इलेक्ट्रॉन्स हैं, दूसरे में भी, तीसरे में भी और चौथे में भी पूरे कंप्लीट इलेक्ट्रॉन्स हैं। बहुत ध्यान से सुनना, जिंक एक ऐसा मेटल है जो कि सबसे पहले कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा उसकी जगह से, तो एक नया सोल्यूशन बनेगा, that is zinc sulphate solution, ठीक है। अब पूछ रहा है यही जिंक सल्फेट सोल्यूशन किस कलर का होगा, ब्लू होगा, कलरलेस होगा, डर्टी ग्रीन होगा या रेडिश ब्राउन होगा। तो मैं आपको बता दूं कि जो जिंक है ना, इसका सारा जो इलेक्ट्रॉन का जो शेल होता है वो पूरा भरा पड़ा है, इसमें एक भी फ्री इलेक्ट्रॉन आपको नहीं मिलेगा, और जब फ्री इलेक्ट्रॉन देने के लिए नहीं है तो इसको कुछ मिलेगा भी नहीं। क्या नहीं मिलेगा? इसको फोटॉन्स नहीं मिलेंगे, जिससे कलर पता चलता है। तो जब कोई इलेक्ट्रॉन ये देगा नहीं तो कोई भी फोटॉन इसको मिलेगा नहीं, तो जब इलेक्ट्रॉन नहीं देगा फोटॉन नहीं मिलेगा, फोटॉन नहीं मिलेगा तो कोई कलर भी नहीं रहेगा। मतलब इस सोल्यूशन का जो कलर होगा ये बिल्कुल कलरलेस होगा। तो I hope आप ये भी समझ पा रहे होगे, बिल्कुल समझ आ रहा होगा यार, आसान है ऐसे क्वेश्चंस हैं कि नहीं है, मतलब सर्रा कर दोगे मेरे दोस्त। क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे पूछ रहा है कि भाई ये आपके सामने चार सॉल्ट्स दिए हैं, ठीक है। अब इन चारों में से नॉन कोरोसिव कौन सा है? अच्छा, नॉन कोरोसिव का मतलब आपको मैं बता दूं, खाने योग्य, खाने योग्य, जो खाने में मिलाया जा सके और मिलाने के बाद भी हम जिंदा रहें, ठीक है, जो खाने लायक हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं सी ए ओ एच टू, अब ये क्या है? ये हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, ये है हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब मेरे को बताओ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल कहाँ करते हो तुम, तब तो बताओ ना खाने लायक है कि नहीं खाने लायक है, बताओ कहाँ होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का यूज नहीं पड़ा क्या अभी तक? पढ़ा होगा ना मेरे दोस्तों, ब-, बताओ बताओ जल्दी बताओ यार, कहाँ होगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल? हाँ, ये सीमेंट में यूज होता है, जी हाँ सीमेंट में यूज होता है। सीमेंट के साथ साथ जो व्हाइट पुट्टी हमारे घरों में होता है उसमें इस्तेमाल होता है। तो भाई जब इन सारी चीजों में हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इस्तेमाल होता है, खाने लायक कहाँ से होगा ये? नहीं होगा ना, तो नॉन कोरोसिव तो होगा नहीं, तो पहला तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अच्छा दूसरा NaCl, जो हम कॉमन सॉल्ट, NaCl का नाम है हमारा कॉमन सॉल्ट, जो हमारे घरों में नमक इस्तेमाल होता है ये, ठीक है, तो नमक तो खाने लायक है, तो बिल्कुल नमक हमारा नॉन कोरोसिव जरूर है, लेकिन क्या नमक बेसिक भी है? यहां पर हमसे पूछ रहा है ऐसा सॉल्ट जो नॉन कोरोसिव हो सबसे पहले, और दूसरा बेसिक इन नेचर हो, एसिडिक ना हो, ठीक है। तो कॉमन सॉल्ट की अगर हम बात करें, कॉमन सॉल्ट दो चीजों से मिलकर बनता है, एक है हमारा HCl से मिलकर बनता है और साथ साथ में HCl के बाद ये N O, NaOH, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, दो चीजों से मिलकर बनता है। तो HCl हमारा एसिड है और NaOH हमारा बेस है, ठीक है, और ये एसिड और बेस मिलकर बना लेते हैं न्यूट्रल, राइट। तो जब न्यूट्रल हो गया तो भाई सॉल्ट हमारा बेस कहां से रह गया, ये तो न्यूट्रल हो गया। तो जब न्यूट्रल हो गया, बिल्कुल नॉन कोरोसिव जरूर है ये, लेकिन है न्यूट्रल, इसलिए ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा। हमें ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जो बेसिक इन नेचर हो, ठीक है। अब बात करते हैं NaOH की। NaOH को हम सोडियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, NaOH, और आपको पता होगा NaOH कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। सबसे पहले तो तुम्हारे कोल्ड ड्रिंक्स में इस्तेमाल होता है, कोल्ड ड्रिंक्स जो हम पीते हैं। और आपको पता है जितनी भी सेलिब्रिटीज हैं सब कोल्ड ड्रिंक पीने से मना करते हैं, क्यों? क्योंकि उसमें NaOH होता है। ये हमारा कोरोसिव इन नेचर है, ठीक है, खाने लायक नहीं होता। NaOH और भी बहुत जगह यूज होता है, जैसे आप वॉशिंग पाउडर्स में इस्तेमाल करते हो, वॉशिंग पाउडर्स में जो हमारा आइसक्रीम होता है उसका जो क्रीम होता है उसमें भी NaOH का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो खाने लायक मिला जुला कर ये नहीं है। NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड भी कोरोसिव इन नेचर होता है, ये खाने लायक नहीं होता है। तो बचा क्या हमारा, इकलौता NaHCO3, इसको हम प्यार से सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। और घरों में इसको बेकिंग सोडा के नाम से जाना जाता है, खाने में इस्तेमाल भी होता है। तो ये वो सॉल्ट है, बेकिंग सोडा, ये वो सॉल्ट है जो सबसे पहले बेसिक इन नेचर है और साथ साथ में खाने योग्य है, नॉन कोरोसिव भी होता है, ठीक है। तो आई होप आपको तीसरा क्वेश्चन भी बड़े अच्छे समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं और बहुत ध्यान से पढ़ेंगे इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, क्योंकि यूट्यूब पे ना मैं देख रहा हूँ कितनी सारी हजारों वीडियो बना के रख दी है इस क्वेश्चन के ऊपर और लोगों को फिर भी समझ नहीं आता। देखो क्या है, on adding dilute sulphuric acid to a test tube containing a metal X। सबसे पहले कुछ लिखा गया है, क्या लिखा गया है? A colourless gas is produced. कह रहा है कि भाई एक टेस्ट ट्यूब है, क्या है? एक प्यार से टेस्ट ट्यूब ले लेते हैं, आप देख पा रहे हो प्यार से टेस्ट ट्यूब बना दिया मैंने, और इस टेस्ट ट्यूब में ऑलरेडी एक मेटल रखा है जिसका नाम है एक्स, ठीक है। ये क्या है? ये एक मेटल है। कह रहा है कि भाई इस मेटल के अंदर ना पहले तो तुम मिला दो एच टू एस ओ फोर यानी डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, राइट। अब जब ये चीज मिलन होगा, ये है हमारा एसिड, जब इस एसिड का मिलन इस मेटल के साथ होगा तो कौन सा रिएक्शन होता है पहले ये हमको बता दो। एसिड प्लस मेटल मिलाओगे तो क्या मिलेगा हमें? तो जिसको ना पता हो कि एसिड और मेटल का रिएक्शन कैसा होता है उनको मैं बता देता हूं, दिखा देता हूं कि आप किसी भी एसिड के अंदर अगर मेटल मिलाएंगे तो वो फॉर्म करता है एक तो सॉल्ट, और सॉल्ट के साथ साथ वो हाइड्रोजन गैस को भी निकाल देता है, इवॉल्व कर देता है, ठीक है। तो हमारे पास एसिड यहां पर कौन सा है, एच टू एस ओ फोर यानी डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड।
अब बोल रहा है कि इस डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को किस मेटल में मिलाया जाए, इस मेटल का नाम एक्स रखा है हमने, किस मेटल में मिलाया जाए कि भाई ये सॉल्ट दे दे और साथ साथ में हाइड्रोजन गैस भी निकल जाए। क्यों? क्योंकि बाद में इस गैस को हमें चेक करना है, मैचस्टिक को हमें टेस्ट ट्यूब के ऊपर लगा के चेक करना है कि जल रहा है कि नहीं जल रहा है, तभी तो हम बता सकते हैं ना कि गैस निकल रहा है। अच्छा, तो मैं आपको बता दूं कि हमें एक ऐसा मेटल ढूंढना पड़ेगा जो कि हाइड्रोजन गैस को इजीली डिस्प्लेस कर दे, उसकी जगह ले ले, तभी तो हाइड्रोजन गैस इस एच टू एस ओ फोर में से अलग होके निकलेगा ना, है कि नहीं? तो भाई अब बताओ, रिएक्टिविटी सीरीज तुम्हारे बगल में है, अब बताओ मेरे को कौन सा ऐसा मेटल आपको दिख रहा है जो हाइड्रोजन से रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर है। सबसे पहले सोडियम की बात करते हैं। सोडियम, अच्छा नीचे से स्टार्ट करते हैं, सिल्वर से। आप देख पा रहे हो सिल्वर जो है वो हमारा कॉपर से और, अ, कॉपर और सिल्वर ये दोनों एक ऐसे मेटल हैं जो कि हाइड्रोजन से नीचे हैं, तो ये तो पहले हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर पाएंगे, उनकी जगह नहीं ले पाएंगे। बात करते हैं सल्फर की। सल्फर तो हमारा बेस है ना, ये नॉन मेटल है, ये नॉन मेटल है, ठीक है। अब नॉन मेटल है तब यहां पर तो हमें मेटल ढूंढना है ना, तो ये वाला तो इसकी तरफ तो बिल्कुल देखो भी मत। तो तीन ऑप्शन हमारे पास नहीं है, तो क्या बचा? ऑब्वियसली सोडियम बचा। और आप देख पा रहे हो कि जो सोडियम है वो हाइड्रोजन से बहुत ज्यादा ऊपर है, हाई रिएक्टिव है, इसलिए आराम से एच टू एस ओ फोर में अगर हम सोडियम को मिलाएं, किसको मिलाएं? सोडियम को मिलाएं, तो हमें एक सॉल्ट मिलेगा। क्या मिलेगा? हमें मिलेगा सोडियम सल्फेट। सोडियम सल्फेट वो सॉल्ट होगा और साथ-साथ में सोडियम सल्फेट के हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी। और जब हाइड्रोजन गैस निकलेगी ना यहां से, तो पॉप साउंड रिलीज होगा, ऐसे पॉप साउंड निकलेगा। अगर आप मैच स्टिक को इसके सामने जला कर ले आओगे तो आप देखोगे कि एक गैस निकल रही है जिससे पॉप पॉप करके आवाजें आ रही है, राइट। तो ये गैस कौन सा होगा? ये गैस एस टू गैस होगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस मेटल को मिलाने से हाइड्रोजन डिस्प्लेस हो जाएगा, right. Sodium, that is sodium. I hope आपको समझ में आ गया होगा। Let's move to another question, that is question number 5। अब क्वेश्चन नंबर 5 आप तभी कर पाओगे जब आपको सोडियम ऑक्साइड का फॉर्मूला पता होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने के लिए सबसे जरूरी चीज होती है उसका फॉर्मूला। अब देखो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने नहीं आता कोई बात नहीं, अगर फॉर्मूला भी आता है ना तो फॉर्मूले के बेस पर आप ऐसे वाले क्वेश्चंस कर सकते हो। इन क्वेश्चन में पूछा है कि चार ऑप्शन आपके पास है, कौन सा करेक्ट इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है सोडियम ऑक्साइड का, ठीक है। तो सोडियम ऑक्साइड का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर इसमें से कौन सा हो सकता है, पता करते हैं। पता करने के लिए सबसे पहले इसका हमें जो केमिकल फॉर्मूला है दैट इज एन ए ओ वो लिख लेते हैं। और एन ए ओ बैलेंस्ड नहीं है तो बैलेंस करने के लिए इसको हम टू एन ए और ओ लिखते हैं। तो ये हमारा बैलेंस हो गया। अच्छा, सबसे पहले चार्ज बताओ कि सोडियम के ऊपर क्या चार्ज होता है और ऑक्सीजन के ऊपर क्या चार्ज होता है। ऑक्सीजन के ऊपर तो माइनस टू होता है क्योंकि इसको दो इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होते हैं अपने आउटर सेल को कंप्लीट करने के लिए। और Na, Na तो हमारा न्यूट्रल होता है तो इसमें केवल एक ही इलेक्ट्रॉन्स होता है, वो भी पॉजिटिव में होता है, राइट। तो हमारे पास Na के पास एक चार्ज रहेगा और ऑक्सीजन के पास माइनस टू चार्ज रहेगा। तो देखो Na के पास वन चार्ज, ये बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि Na के पास तो एक ही चार्ज है ना, यहाँ पर Na के पास दो चार्ज है। अच्छा, यहाँ पर देखते हैं Na के पास एक चार्ज है, ऑक्सीजन के पास माइनस वन, ये भी नहीं होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन के पास हमें माइनस टू चार्ज चाहिए। यहाँ देखते हैं, यहाँ पर Na के पास एक चार्ज है, ऑक्सीजन के पास माइनस टू, ये हो सकता है। Na के पास एक चार्ज है, ऑक्सीजन के पास माइनस टू, ये भी हो सकता है। अच्छा, ये दोनों हो सकता है, लेकिन फर्क है क्या है, यहाँ पर टू एन ए दिया है, सोडियम के दो, यहाँ पर देख रहे हो सोडियम के दो एटम्स हैं, एक NaO जो है ना ये अनबैलेंस्ड है, ये अनबैलेंस्ड है। इसको जब बैलेंस करोगे ना तो ये टू एन ए हो जाएगा, यानी सोडियम के दो एटम्स हैं इसमें। तो यहाँ पर सोडियम का तो एक ही एटम है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए? हमारा ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन। नाउ अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, क्योंकि बहुत भाग लिया कछुए की तरह, अब हम चीते की चाल दौड़ेंगे भाई साहब, थोड़ा तेज चलेंगे। An element with atomic number this will form a basic oxide. आपसे पूछ रहा है कि एक ऐसा एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर इन चारों में से एक है। अब कौन सा एलिमेंट ऐसा है इन चारों में से जो कि बेसिक ऑक्साइड फॉर्म करता है? तो यहां पर आप दो क्वेश्चन कर सकते हो, जिंदगी भर याद रहेगा, कभी नहीं भूलोगे। क्या? सबसे पहले तो बेसिक ऑक्साइड पहचानना सीख लो, और दूसरा ये सीख लो कि एसिडिक ऑक्साइड कैसे पहचानोगे, ठीक है। इस क्वेश्चन में तो आपसे बोल रहा है कि भाई बेसिक ऑक्साइड इन चारों में से कौन सा होना चाहिए। अब मान लो किसी क्वेश्चन में आ गया कि एसिडिक ऑक्साइड कौन सा होना चाहिए इन चारों में से, तो कैसे पहचानोगे? देखो, पहचान हमेशा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से होती है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन चारों का दिया है। अब आपको एक चीज देखनी है, क्या देखनी है? अगर आउटर मोस्ट सेल में, अगर आउटर मोस्ट यानी ये आखिरी वाला जो है, अगर इस सेल में किसी के एक इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है या तीन इलेक्ट्रॉन है, जैसे किसी में है क्या एक दो तीन, एक दो तीन, देखो इसमें है, इसमें, तब तो वो हमारा बेसिक ऑक्साइड कहलाएगा। लेकिन अगर आउटर मोस्ट सेल में या चार इलेक्ट्रॉन हो, पांच इलेक्ट्रॉन हो, छह इलेक्ट्रॉन हो, सात हो या आठ हो, तो इन कैटेगरीज के लिए हमारा एसिडिक ऑक्साइड कहलाएगा एलिमेंट। जैसे देखते हैं हम फाइव सेवन फोर, ये तीनों हमारे एसिडिक ऑक्साइड हैं, और बचा ये चौथा, सिर्फ इकलौता यही हमारा एक बेसिक ऑक्साइड है। पता है क्यों? क्योंकि इसके आउटर मोस्ट सेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है। मैंने बताया था बेसिक ऑक्साइड वही हो सकता है जिसके आउटर मोस्ट सेल में वन, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स हो। तो आप इसमें क्लियरली देख सकते हो एक इलेक्ट्रॉन है, इसलिए ये हमारा हो जाएगा बेसिक ऑक्साइड। ठीक है, अब आपको एक क्वेश्चन देता हूं कि ये किस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर होगा 11। चलो कमेंट करो फटाफट। Now moving to question number seven, बोल रहा है कि एक एलिमेंट है एम, तो चलो एक एलिमेंट ले लेते हैं एम। ठीक है, अच्छा element M has 50% of the electron. ध्यान से देखना, एलिमेंट एम जिसके पास तीन इलेक्ट्रॉनिक सेल है, ठीक है, तीन इलेक्ट्रॉनिक सेल है, बोल रहा है कि M has 50% of the electrons filled in the third cell as in the second cell. अच्छा, तो इसके कहने का मतलब है कि जो पहला सेल होता है, पहले सेल में आपको पता है दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, दूसरे सेल में आपको पता है आठ, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। ठीक है, तो हमारे पास ऑलरेडी दो सेल भरा हुआ है। पहले सेल में दो होता है, हमें पता है किसी भी एलिमेंट में, दूसरे में आठ होता है किसी भी एलिमेंट में, तो बिल्कुल इस एलिमेंट में भी जिसका नाम एम है, इसमें पहले में दो है, दो इलेक्ट्रॉन्स, दूसरे में आठ है, आठ इलेक्ट्रॉन्स, और तीसरे सेल में आपसे बोल रहा है कि 50% इलेक्ट्रॉन्स ही हैं दूसरे के कंपैरिजन में। दूसरे में जितने हैं उसका 50% हमारे तीसरे में है, तो दूसरे में आठ है और तीसरे में चार होने चाहिए, दो तीन चार। अब आपसे बोल रहा है कि इस एलिमेंट एम का एटॉमिक नंबर ढूंढिए। तो आपको पता है एटॉमिक नंबर क्या होता है, is equal to the number of electrons. Number of electrons के बराबर होता है हमारा एटॉमिक नंबर इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो गिनते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना है टोटल। पहले में दो है, ठीक है, प्लस दूसरे में आठ है, ठीक है, तीसरे में चार है, यानी टोटल मिला के हमारे पास हो जाता है फोर्टीन। ठीक है, तो इस एलिमेंट एम का जो एटॉमिक नंबर होगा वो कितना होगा, answer number C is our correct option, that is fourteen electrons, यानी इसका एटॉमिक नंबर क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। ठीक है, तो ये बस घुमा के हमको क्वेश्चन दे दिया है, आंसर आप आसानी से निकाल सकते हो अगर आपको पता है कि एटॉमिक नंबर क्या होता है और कैसे निकालते हो। एटॉमिक नंबर बहुत आसान है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के इक्वल होता है atomic number. Is it okay? चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। और क्वेश्चन नंबर एट हमसे क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि generally food is broken and absorbed within the body of the organism. हम इंसानों की बात कर लें या ज्यादातर ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो ज्यादातर ऑर्गेनिजम्स पहले खाना को खाते हैं फिर उसके अंदर पचाते हैं, ऐसा ही होता है। लेकिन चार हमारे पास ऑर्गेनिजम्स दिया है, आपसे बोल रहा है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि खाने को बाहर डाइजेस्ट करता है, बाहर तोड़ता है। तो अच्छा, अमीबा तो बिल्कुल हो नहीं सकता क्योंकि हमें पता है अमीबा अपना फिंगर जिसको स्यूडोपीडिया कहते हैं, स्यूडोपोडिया, इस स्यूडोपोडिया से ही खाने को अंदर लेता है और पैक करके अंदर ही एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। तो अमीबा तो होगा नहीं, और अमीबा के जैसे बिल्कुल पैरामीशियम है तो ये भी नहीं होगा। अमीबा पैरामीशियम दोनों सेम क्यों है? क्योंकि दोनों यूनिसेलुलर हैं, एक ही सेल होता है इन दोनों में, ठीक है। तो अमीबा पैरामीशियम ये दोनों कैसे हैं? हम इंसानों की तरह हैं, पहले खाना खाते हैं फिर उसको पचाते हैं। अब बचा मशरूम और लाइस। तो लाइस जो है ये हमारा पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म है, पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म है। ये भी क्या करता है, जैसे लाइस मतलब जू होता है, वो खून को पहले अपने अंदर लेता है फिर उसमें से न्यूट्रिएंट्स निकालता है, है ना। तो पहले तो अपने बॉडी के अंदर लेता है, तो लाइस भी नहीं होगा। बचा हमारा मशरूम। जी हाँ, मशरूम एक सैप्रोफिटिक ऑर्गेनिज्म है। कैसा ऑर्गेनिज्म है? सैप्रोफिटिक ऑर्गेनिज्म है। अब देखो सैप्रोफिटिक क्या होते हैं? सैप्रोफिटिक ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि खाने को अपने शरीर के बाहर तोड़ते हैं और तोड़ने के बाद जो उसमें जरूरी जरूरी न्यूट्रिएंट होता है उसको अपने बॉडी में डालते हैं। तो हमारा क्वेश्चन बिल्कुल यही पूछ रहा था कि ऐसे ऑर्गेनिज्म बताओ जो अपने बॉडी के बाहर खाने को तोड़ते हो फिर उसको एब्जॉर्ब करते हो। तो एक तो मशरूम हो गया, बैक्टीरिया बहुत सारे होते हैं, फंगी हो गया, ईस्ट हो गया, ये सब काम क्या करते हैं? ये सब ब्रेड को पहले सड़ाते हैं, फिर उसको ब्रेड को सड़ाने के बाद छोटे-छोटे टुकड़े में जब तोड़ लेते हैं तो उसमें से न्यूट्रिएंट को अपने अंदर लेते हैं। दैट्स वाई ये सैप्रोफिटिक कहलाते हैं, यानी ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो फूड को अपने बॉडी के बाहर तोड़कर फिर अंदर लेते हैं। इज इट ओके? समझ में आ रहा है? तो मशरूम हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा जो अपने शरीर के बाहर खाने को एब्जॉर्ब करता है। Is it okay? Moving to question number 9। आपसे बोल रहा है कि receptors are usually located in sense organs. आपको पता है जो हमारे सेंस ऑर्गन्स हैं उनके अंदर रिसेप्टर्स होता है जिससे हम अलग-अलग चीजें सेंस कर पाते हैं। हमारी आंखों के अंदर लाइट रिसेप्टर्स है जो हम लाइट को देख पाते हैं। हमारे टंग के अंदर टेस्ट रिसेप्टर्स है जिससे हमें टेस्ट पता चल पाता है। तो आपसे बोल रहा है एक रिसेप्टर है जिसका नाम है गस्टेटरी रिसेप्टर, ये कहां पाया जाता है? टंग में, नोज में, आई में, ईयर में। तो गस्टेटरी का मतलब होता है टेस्ट। अब बताओ टेस्ट की बात हो रही है तो कहां पाया जाएगा? ऑलरेडी टंग में पाया जाएगा, बिल्कुल। तो गस्टेटरी रिसेप्टर्स किस में पाया जाता है? टंग में पाया जाता है। गस्टेटरी रिसेप्टर्स कहां पाया जाता है? टंग बड्स में, टंग के बड्स में पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा बुक्कल कैविटी में भी ये हमारा गस्टेटरी रिसेप्टर पाया जाता है, बुक्कल कैविटी, बुक्कल कैविटी, ठीक है। इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है पांच तरीके के फाइव टेस्टेस को सेंस करना, ठीक है। पांच तरीके के टेस्ट है ना हमारे पास, एक तो स्वीटीनेस, एक साल्टीनेस, एक होता है सेवियरनेस, जो कि मीट वगैरह से जो खुशबू आती है, टेस्ट आता है ना, वो सेवियरनेस होता है। फिर एक होता है हमारा बिटरनेस और एक होता है सोरनेस। ये पांच तरीके के टेस्ट हैं जो गस्टेटरी रिसेप्टर्स टेस्ट कर पाते हैं। तो गस्टेटरी मतलब टेस्ट, और टेस्ट कहाँ होता है? टंग में होता है, पता रहेगा, ठीक है। तो हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाता है? ए वाला, यानी tongue. Now moving to question number ten. भाई साहब अगर पढ़ाई कर रहे हो ना तो क्वेश्चन नंबर टेन तो चुटकियों में कर लेना चाहिए, क्योंकि यार इससे ज्यादा आसान क्या होगा। मैं तो मैथ्स का स्टूडेंट हूं, फिर भी मुझे ये ऐसे क्वेश्चंस करने में बड़े मजे आते हैं। क्या है क्वेश्चन? कह रहा है कि a farmer wants to grow banana plants genetically similar enough to the plants already in the field. एक फार्मर के पास एक खेत है, ठीक है, खेत में बहुत सारे बनाना के पेड़ हैं। क्या है? बहुत सारे बनाना के पेड़ हैं। अब ये जो किसान है ना, वो सोच रहा है कि मुझे दूसरे वाले खेत में भी सेम बनाना के प्लांट्स लगाने हैं जो कि बिल्कुल सेम हो, ठीक है। Which one of the following method would you suggest for this purpose? अब इन चारों में से कौन सा रिप्रोडक्शन का प्रोसेस आप इस्तेमाल करोगे कि इस खेत के बनाने के जैसे ही बिल्कुल इस खेत के बनाना हो? क्या रीजनरेशन का यूज करोगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि रीजनरेशन में क्या होता है ना कि देखो, रीजनरेशन में हम प्लांट को काट लेते हैं और फिर उसके एक स्टेम को ले जाके लगा देते हैं। तो ऐसा करने से बनाना उग तो जाएगा, लेकिन पहले वाले के सेम हो ऐसा कोई निश्चित नहीं है, ठीक है। तो रीजनरेशन से आइडेंटिकल प्लांट्स पैदा नहीं होते। हमें कैसे प्लांट्स पैदा करने हैं? बिल्कुल सिमिलर, बिल्कुल आइडेंटिकल प्लांट्स पैदा करने हैं, ठीक है। बडिंग, तो भाई बनाना बडिंग नहीं करता है, बनाना के अंदर बड्स नहीं निकलते छोटे-छोटे जो कि अलग होकर दूसरे बनाना प्लांट बनाए, तो बडिंग भी नहीं हो सकता। सेक्सुअल, क्या बनाना सेक्स कर सकते हैं क्या? सेक्स तो इंसान करता है भाई, बनाना कहाँ करेगा? बनाना का पौधा करता है क्या सेक्स? नहीं करता ना। एक ही इकलौता मेथड हमारे पास बचता है, दैट इज वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। अब वेजिटेटिव प्रोपोगेशन क्या होता है? देखो, मान लो हमने खेत में बनाना बोया है, अब इस बनाना के एक स्टेम को या बनाना के रूट के अंदर होता है राइजोम्स, ठीक है, या स्टेम को या राइजोम्स को हम निकाल कर दूसरे खेत में अगर लगाएं तो बिल्कुल सेम टाइप ऑफ प्लांट पैदा होंगे जैसे हमारे पहले खेत में था। तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन वो मेथड होता है। अगर हमें सेम टाइप ऑफ प्लांट चाहिए तब तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का यूज करो, अगर हमें प्लांट ही चाहिए सिर्फ, सेम हो या डिफरेंट हो मैटर नहीं करता, तो रीजनरेशन वाला इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपने क्वेश्चन नंबर टेन भी बहुत आसानी से कर लिया होगा।
Now moving to question number 11, ध्यान से पढ़ते हैं कि क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है। कह रहा है कि height of a plant is regulated by. अब देखो प्लांट्स की हाइट किसके द्वारा रेगुलेट होती है, ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद कर लेना इसको कि भाई height of plant is regulated by growth hormone. अच्छा, ग्रोथ हार्मोन किसके इन्फ्लुएंस में काम करता है? एंजाइम्स के इन्फ्लुएंस में। और फिर एंजाइम्स किसके इन्फ्लुएंस में काम करता है? ऑब्वियसली जीन के इन्फ्लुएंस में, ठीक है। देखो यहाँ पर भी ग्रोथ हार्मोन हमारा है, बट यहाँ पर लिखा है कि growth hormones directly under the influence of a gene, जो कि बिल्कुल गलत है। ग्रोथ हार्मोन्स किसके इन्फ्लुएंस में काम करता है? पहले वो एंजाइम्स के इन्फ्लुएंस में काम करता है, और फिर जो हमारा एंजाइम्स है वो आपको पता है वो जीन्स के सुपरविजन में काम करती हैं। तो पहले जो ग्रोथ हार्मोन्स है वो एंजाइम्स के इन्फ्लुएंस में काम करेगा, और जो एंजाइम्स है वो जीन के सुपरविजन में काम करता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, इसका ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही ऑप्शन है। Now moving to question number 12, पूछ रहा है कि एक स्पोर्ट्स पर्सन है, उसने एक ब्रेक लिया हुआ है, वो काफी देर से एक्सरसाइज कर रहा था, उसने ब्रेक लिया हुआ है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके मसल में क्रैम्प आ जाता है। क्रैम्प आता है ना हमें कभी-कभी खेलते खेलते क्या हो जाता है कि लैक्टिक एसिड हमारे मसल्स में इकट्ठा हो जाते हैं। क्यों होते हैं? ऑक्सीजन की कमी की वजह से। दैट्स वाई हमारा ये क्रैम्प हमारी बॉडी में फील होता है। कभी-कभी जो स्पोर्ट्स पर्सन्स होते हैं, हम क्रिकेट देखते हैं, आप देखते होंगे खेलते खेलते उन्हें अचानक पता नहीं क्या हो जाता है, लेट जाते हैं जमीन पे, वो होता है क्रैम्प। वो क्यों होता है? वो लैक्टिक एसिड इकट्ठा हो जाता है जब मसल्स में, इस वजह से हो पाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लैक्टिक एसिड वाला कहाँ पर है, लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड, ये देखो ये एक इकलौता ऑप्शन है जिसमें लैक्टिक एसिड आया हुआ है। ये याद कर लेना कि मसल्स में क्रैम्प किसकी वजह से होता है, लैक्टिक एसिड की वजह से होता है। और लैक्टिक एसिड क्यों फॉर्म होता है? लैक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, राइट। अच्छा, now moving to question number 13, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 क्या बोल रहा है। कह रहा है कि एक ऑब्जेक्ट है is placed in front of a convex mirror. एक कन्वेक्स मिरर है और इसके फ्रंट पर एक ऑब्जेक्ट हमने रख दिया। अच्छा ठीक है, इट्स इमेज इज फॉर्म्ड। देखो यार, पहले अगर ये कन्वेक्स मिरर है, क्या है ये? ये एक कन्वेक्स मिरर है, तो इसका जो इमेज होगा ये वर्चुअल इमेज होगा, राइट, वर्चुअल इमेज होगा। तो देखते हैं कहाँ लिखा है वर्चुअल इमेज। वर्चुअल इमेज हमेशा शीशे के पीछे फॉर्म होता है, शीशे के आगे फॉर्म होने वाले जितने भी इमेज होते हैं वो रियल इमेज होते हैं, ठीक है। अच्छा, तो कन्वेक्स मिरर में कहाँ इमेज फॉर्म होता है? बिहाइंड द मिरर, और वर्चुअल होता है, राइट। तो देखो यहाँ पर बिहाइंड द मिरर का कोई ऑप्शन है क्या? देखो यहाँ पर है in front of the mirror, in front of the mirror, in front of the mirror. Behind the mirror का एक ही ऑप्शन है, यानी शीशे के पीछे कौन से मिरर में इमेज बनता है? दैट इज कन्वेक्स मिरर. ये शीशे के पीछे बनता है, दैट्स why it's a virtual image. हमारा डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। Now moving to question number 14। अच्छा, 14 क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है कि भाई जब लाइट हमारे एटमॉस्फेयर में आती है, सूरज से जब भी लाइट हमारे एटमॉस्फेयर में आती है तो वो हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, उनसे टकराती है, जिसकी वजह से हर डायरेक्शन में लाइट फैल जाती है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट? बिल्कुल भी नहीं। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होता है? जब लाइट टकरा के वापस उसी डायरेक्शन में आ जाए। ऐसा सन के केस में नहीं होता है। सन के केस में जो लाइट होती है वो हमारे एटमॉस्फेयर के छोटे-छोटे पार्टिकल से टकराती है, फिर इधर उधर जहां पे भी उसको जाना है वो फैल जाती है, ठीक है। तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट तो बिल्कुल नहीं होगा। एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन ये भी नहीं होगा। हाँ, इसको हम स्कैटरिंग ऑफ लाइट कहते हैं, यानी प्रकाश का फैलना। तो प्रकाश कैसे फैलता है? जब वो हमारे एटमॉस्फेयर में आता है तो एटमॉस्फेयर में छोटे-छोटे धूल के कंकड़ के पार्टिकल्स होते हैं जिनसे टकराता है और इधर-उधर फैल जाता है। इसी प्रोसेस को हम स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी कहते हैं। सो हमारा ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल correct option. I hope, I guess आपको समझ जरूर आ रहा होगा, राइट। अच्छा, now moving to question number 15, कह रहा है कि भाई in 1987 an agreement was formulated by UNEP, यानी यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। अच्छा, अब इस प्रोग्राम के तहत क्या हुआ? To freeze the production of this, to prevent depletion of this. अच्छा, अब आपको पता है ये तो क्वेश्चन बहुत ही आसान है, क्या डिप्लीट हो रहा है, मतलब क्या तेजी से किस चीज में होल हो रहा है हमारे एनवायरनमेंट में। ऑलरेडी वाई हमारा ओजोन को रिप्रेजेंट करता है और किस वजह से हो रहा है? क्लोरो फ्लोरो कार्बन की वजह से, यानी सी एफ सीज की वजह से। तो देखो यहां पर पहला सी एफ सीज फिर ओजोन, तो सी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। Now moving to question number 16। अच्छा, 16 क्या बोल रहा है? कह रहा है कि which of the following features related to the biodegradable substances. Biodegradable substances कौन से होते हैं भाई? जो इजीली डिग्रेड हो जाए, मतलब जो इजीली छोटे-छोटे टुकड़े में कन्वर्ट हो जाए, अ, ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, जो हमारी मिट्टी में पाए जाते हैं, राइट। यही तो होता है ना बायोडिग्रेडेबल। तो देखो ऑप्शन क्या क्या है, broken down by biological process, remain inert, मतलब जैसे का तैसा रहता है, बिल्कुल भी नहीं। Persist in environment for long time, लंबे समय तक भी नहीं रहता, वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है, ठीक है। मे हार्म द इकोसिस्टम, ये इको, इकोसिस्टम को हार्म भी नहीं करता, नुकसान नहीं पहुंचाता। तो हमारा ये पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा कि भाई जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होते हैं वो छोटे-छोटे टुकड़े में ब्रोकन डाउन हो जाते हैं बाय बायोलॉजिकल प्रोसेस, यानी ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, राइट। तो 16 का कौन सा ऑप्शन सही होगा? Option number A is our correct option, ठीक है। अब आते हैं असर्शन रीजन क्वेश्चंस की तरफ। अब आपको पता है असर्शन, असर्शन रीजन क्या होता है भाई। देखो यहां पर दो सेंटेंसेस दिए हैं, आने वाले चार क्वेश्चंस में दो दो सेंटेंसेस दिए हैं, हमें बताना है क्या पहला वाला सेंटेंस सही है, क्या दूसरा सेंटेंस सही है, या दोनों सही हैं। इसके लिए हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, हम चूज करते रहेंगे, ठीक है। अच्छा, पहले हम 17 पढ़ते हैं। असर्शन क्या दिया है कि rusting of iron is endothermic in nature, बिल्कुल गलत है, ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, ठीक है, जिसमें जो री जो हीट होती है वो इन्वायरमेंट में रिलीज होती है, लेकिन इतना धीरे धीरे रिलीज होती है कि हम पता नहीं कर पाते, इसीलिए ये रीजन सही है इसका, असर्शन गलत है। As the reaction is slow the release of heat is barely evident, ठीक है, असर्शन बिल्कुल गलत है और रीजन सही है, तो assertion is true but reason is false, ठीक है। हमारा सी वाला ऑप्शन होगा ये 17 के लिए। 18 वाला देखते हैं, असर्शन क्या है, पहले ये पढ़ते हैं कि probability of survival of an organism produced through sexual reproduction is more than that of organism produced through asexual mode. कहा जा रहा है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो बच्चे पैदा होते हैं उनके सर्वाइव करने के चांसेस ज्यादा होते हैं एसेक्सुअल के मुकाबले। बिल्कुल सही बात है, असर्शन इसमें सही है। रीजन क्या है, variations provide advantages to individual for survival. बिल्कुल सेक्सुअल मोड में अलग-अलग वेरिएशंस होते हैं जिससे सर्वाइव कर पाता है ऑर्गेनिजम्स, तो ये दोनों सही है। Assertion both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो 18 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए, 17 का सी, राइट। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, देख लेना 17 का सी और 18 का ए। नाउ चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। क्या है क्वेश्चन नंबर 19, थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं। कह रहा है कि एक compass needle is placed near a current carrying wire, ठीक है। कह रहा है कि एक कंपास है उसको हम एक तार के आसपास ले जाएंगे। The deflection of the compass needle decreases, क्या तार के आसपास ले जाने से ये जो सुई का डिफ्लेक्शन है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा? गलत, ये बिल्कुल गलत है। रीजन क्या है, the strength of a magnetic field at a point near the conductor increase, बिल्कुल इंक्रीज हो जाता है। तो असर्शन हमारा गलत है और रीजन सही है, ठीक है। ये वाला ऑप्शन चूज कर लेना, ऊपर देख लेना किसमें है ये। ऑप्शन नंबर 20 पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। Biodegradable substances result in the formation of a compost and natural replacement, बिल्कुल सही है। It is due to breakdown of complex inorganic, बिल्कुल नहीं, ऑर्गेनिक सबस्टेंसेस ब्रेकडाउन होते हैं। तो assertion is true but reason is false. तो आई होप आपको ये शुरुआत के इस साइंस वाले में हमारा question number 1 to question number 20 बहुत अच्छे समझ में आया होगा। और अगर आपको ऐसे ही इस क्वेश्चन पेपर का और वाले भी सेक्शंस चाहिए करके सॉल्व करके, तो आप कमेंट कर सकते हो नीचे, हम आपके लिए जल्दी लेके आएंगे। सो, बने रहिए चैनल पे। This is all from my side, bye bye, love you all. ख्याल रखिए अपना, अपनों का। जय हिंद।